यूएस वीजा के लिए इंडिया से बहुत सारे लोग अपलाई करते हैं अगर आप इंडिया में अपॉइंटमेंट लोगे ना तो 400 से 500 दिन में आपका नम्मर आएगा इस शीज को पहले से इंप्रूफ करा गया है बट अभी भी वही सेनेरियो है आप यूएस के अपॉइंटमेंट कैसे जल्दी ले सकते हो क्या requirement रहेंगी और क्या-क्या changes हुए ये सारा कुछ आपको इस वीडियो में पता चलेगा मेरे personal experience है अगर यूएस में आपको जाना है तो वीटू वीजा के लिए आपको apply करना पड़ेगा जो की medical tourism के लिए होता है पहला जो step apply करने का वो है DS-160 form and trust me ये form बहुत जादा important है क्योंकि आपकी जितने भी basic detail होती ही न सारा कुछ इस form में वो मांग लेते हैं कि कि city में आप रुकोगे father, mother, date of birth, education, detail, occupation सब कुछ इसमें आपने fill up करना होता है और ये form सबसे ज़्यादा important है 100% correct होना चाहिए और इसको बाद में आप edit नहीं कर पाऊगे तो इसमें सबसे ज़्यादा attention आपको देने की जरूरत है इसमें सारी detail आप fill up करने के बाद जो आप submit करोगे तो आपको दूसरे step पे आना पड़ेगा और जिसके through आपको बाद में appointment मिलेगी अब ये confirmation website में update होने में 48 hour तक का time लगता है ठीक है 2 working days तो आप relax हो जाएए जैसे ही वहाँ पे update हो जाएगा तो आपने receipt number CGI portal पे update करना होगा और उसके बाद आपकी appointment book करने का आपको option दिख जाएगा अब ये जैसे आपने appointment का section आपको दिख गया तो इसमें एक चीज़ में add करना चाहूँगा अगर इंडिया से ये प्रूवरा process आप follow करते हो ना तो 400, 400 दिन में आपका number आ जाएगा बट इंडिया के बाहर बहुत सारी ऐसी जगह हैं नॉन पॉपुलर जहां पे 15-25 देज में आपको appointment आराम से मिल सकते हैं और पहले से apply कर सकते हैं इंडिया से बैठे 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 बट वहां पे एक चीज़ आईगी वहां पे वह जब आपका interview process के दोरान आप से पूछ सकते हैं आपने इंडिया से क्यों apply नहीं करा और यहां से क्यों apply करना चाहते हो और अगर urgency आपका reason है तो urgency क्यों है तो आपके पास reason होने चाहिए फिर CGI website पे आपको दो venue के option आएगा अगर आप इंडिया से apply कर रहे हो तो एक दिन आपको biometric appointment बुक करनी पड़ेगी दूसरे दिन आपकी counselor appointment होईगी बट अब इंडिया से बाहर कर रहे हो तो same day ही दोनों appointment आप कर सकते हो same day आपका biometric हो जाता है और same day ही counselor appointment भी आपकी हो जात पास्पोर्ट आपका ले लेंगे उसके बाद जो आपका delivery address होगी उस पे जब stamping हो जाएगे उसके बाद आपको courier करेंगे तो वो address आपने सही रखना है और इंडिया के बाहर अगर जाते हो तो वो passport आपका collect कर देते हैं और stamping के बाद appointment में एक दो दिन का time लेते हैं stamping के और कोई भी document नहीं बोलते हैं वो बोलते हैं आपकी need के हिसाब से या application के हिसाब से अपलाओ एक generalized statement वो issue कर देते हैं कि जो भी required है वो document आप लेकर आई अब required में कुछ भी हो सकता है कुछ भी हो मान सकते है तो जो basic document है पहला तो DS-160 form आपको लेके जाना ही है color लेके जाते हो सबसे best है payment confirmation receipt आपको लेके जानी है अपना passport obviously आपको लेके जाना है और photo जो भी वीजा के लिए आप apply करते हो उसका एक particular format होता है जैसे Malaysia का एक different format है US visa का एक different format है तो वो format के साबसे अपने photos लेके जानी तो यह document तो must have है अब जो next चीज है वो आप ज़रू लेके जाना bank statement क्य चाहिए ऐसा ना हो कि आपने 3-4 लाग रुपए आ रहे हैं फिर आप withdraw कर ले रहे हो फिर आ रहे हैं फिर withdraw कर ले और मतब उसमें रहना चाहिए तक कि उसको लगे कि इस बंदे के पास surplus fund है next चीज है word certificate education के document experience जो भी आपके पास है वो सारी चीज़ें अपने साथ carry करें क्यो basic question आपको आएगा आप क्यों जाना चाहते हैं आप अपने travel को कैसे afford करेंगे यह सारे reasons रहेंगे कोई भी document को कलती से भी आपने गलत नहीं submit करना है नहीं कुछ गलत बताना है किसी भी type का कोई fake document नहीं चलेगा सही information आपको देंगे आपको कुई भी दिक्कत नहीं होगी पुछा आपने कुछ extra नहीं करना है आपको उतना ही answer देना है and that would be sufficient और उसके बाद जब आपका appointment हो जाएगा I hope कि आपका visa approve हो जाएगा उसके बाद वो आपको congratulations wish करेंगे और US का time frame 7-9 working days होता है कि वो आपको passport आपके घर में dispatch करेंगे अगर इंडिया के बाहर एप्लाए क कर रहे हैं so 2-3 दिन में वो आपको एक time बता देते हैं उस time आप collect कर सकते हैं अपना passport अभी कई cases में ऐसा भी हुआ है कि उन्होंने passport submit कर लिया है बड़ उसके बाद भी visa reject हुआ है जब आप document submit करते हैं DS-160 form के according और जो interview के according उसको assessment भी होता है और assessment के बाद भी कई लोगों का reject हो जाता है तो इसीने बहुत important है DS-160 form में आप जो fill up करें वो 100% accurate हो आपके जो document हो वो भी fake ना हो और आप जो बता रहे है confidently और precisely अपनी बातों को सामने convey करागने की कोशिश करें और English बहुत ज्यादा important है आप ऐसे कई और languages में दे सकते interview बट इस्टिल अगर आपको English आती ह वो बहुत बड़ा advantage है फिर भी अगर आपकी कोई भी query है तो please comment